राम राम कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं कि अच्छे होंगे और पढ़ाई कर रहे होंगे खल भी आप वीडियो देखे होंगे फिजिक्स का सेकेंड है आज फिजिक्स का इतिसरा वीडियो है और वह भी लाइट चेप्टर का तो आज हम लोग क्या परने वाले हैं तो स्ब्का इसका कलाश फुली इस पर होने जा रहा है तो आप पूरे कंसंट्रेट करके चीजों को समझेंगे देखेंगे और बहुत इनज्ड रीगङे करेंगे ठीक है तो स्टाट करते हैं प्लेड मतलब समतल दर्फन में प्लेण विरार में कैसा कैसा परतिवीम बनता है औ और समझना है हम लोग का आप लोग हेडिंग लगा सकते हैं सबसे पहला जान लीजिए समतल दर्पन में बनने वाला परतिवीम से भी पहले जरूरी है कि समतल दर्पन में जब लंबवत्र परकास परेगा तो क्या होगा ठिक देखिए हेडिंग होगा हेडिंग लगाईए आप लोग हेडिंग लगाएंगे आप लोग समतल दर्पन में लंबवत्र परने वाले किरन ये आप हेडिंग लगाईए कि समतल दर्पन में जब लंबवत्र किरन परेगा तो क्या होगा देखिए कोई भी एक प्लेन मीर लेते हैं आप अ कोई भी एक प्लेन मिर्ड लेते हैं माली जी ले लिए येक मिर्ड है इसको जैसी एक तरफ से हम क्या कर देंगे ये कर देंगे येक मिर्ड हो गया यह समतल दरपन है यह समतल दरपन है कहीं कोई से दिकत नहीं है अब संतल तरपन में लंबवत लंबवत मतलब सीधे 90 डिग्री पर ऑगर परकास को यहां से हम मारेंगे गौड किजिएगा एक ऑड़की पर तो क्या होगा आप इस चीज को गौड किजी क्या होगा जब परकास जाएगा और टकराएगा एक तुटम 90 डिगरी पर तो जईसी परकास गया है उसी ही क्या करेगा वापस आजाएगा यानि जब हम torch किसी से पर जब नब्वे डिग्री पर चलाएंगे तो direct वापस आएगा मतलब प्रावार्तन तो हुआ लेकिन जिस path पे गया उसी path पे वापस चला आया यहाँ पी आप देख सकते हैं यह एक plane mirror है समतल दरपन है अगर इस पर हम एको 90 degree पर गिरा दिये परकास ग किरन आएगी तो उसी path पर वापस लोटके चले जाएगी इदा उदर नहीं मुडेगी हाँ इदा उदर कम मुडेगी जब इसको नहम 90 degree पर नहीं थोड़ा तीर्चा भेडेंगे जाओ जब तीर्चा भेडेंगे ना तब यह ऐसे आएगी बात को समझ रहा है हाँ 90 degree पर भे आप तन कोन का मान बताईए कोन आई का मान बताईए तो कहिएगा कोन आई क्या होता है तो आप ठितक्रण अभी लंब के बीच बना कोन तो आप ठितक्रण भी यही है अभी लंब भी यही है तो इसके बीच 0 कोन बना मतलब कोन आई के मान 0 आजब कोन आई के मान 0 तो कोन आ पर अब्जेक्टिव आता है कि समतल दरपन पड़ जब लंबवत प्रकास की किरन पड़ेगी तो प्रावर्तन के बाद क्या होगी तो उसी पत्वर वापस लोटके चले जाएगी हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने का मतलब कि अब हेडिंग लगाईए सब समतल दरपन में परतीवीम का बनेना मतलब समतल दरपन में परतीवीम कैसा बनता है और कैसे कैसे बनता है उसका बात अभी हम देखेंगे ठीक है तो पहले आपको पूरे समतल दर्पन के बारे में बताते हैं ध्यान से सुनिएगा पहले तो हम आपको समतल दर्पन में परतिम बनाना सिखाते हैं प्यार से सिखिएगा और उसके बाद खल हम समतल दरपन के बारे में और सरा बात बता हैं कि समतल दरपन के बक्तत्रिजा कितना होती है बताईए अनन्थ, फोकस भी अनन्त केवल छमता सुन होती है, जीरो होती है आज बात करने लगे हम लोग समतल दरपन में परतिभीम का बनना एक बात ध्यान रखेगा आज से और अभी से कि परतिभीम बनाने के लिए ना कम से कम दो परकास कीरन चाहिए यानि दो को रे चाहिए दो लाइट गुजरना चाहिए तब ये परतिभीम बनेगा और या था परतिभीम नहीं बनेगा कोई भी दरपन हो पर तीबीम बनाने के लिए दो ठीक है चलिए कोई दिक्ट है नहीं अब बताते हैं ध्यान दीजेगा ध्यान दीजेगा पुर्य अच्छे से यही माल लिए एक क्या है यह क्या है बताईए यह आपका दरपन हो गया विए धर से कलई किया हुआ है रंगा हुआ है किस से रंगा जाता ह्या शिलवर बुरो माइट से सब को पता है यह दरपन है ठीक है इंज़जी hen मैंने ना क्या हुआ ये एक बस्तू करते के पहले हम आपको इसकर इसको इसके महतने से समझा बहुत चीछ सम जाना भी भाखी बहस आप फ्यार से बने रही मज्या जाएगा यह समतलवार्पन आप इसके सामने ने एक बस्तू खड़ा करते हैं एक बस्तू खड़ा करते हैं आप देखेंगे जरूर बस्तू को देखें यही बस्तू खड़ा है उल्टा खड़ा कर दिये हैं यह चली यह बस्तू खड़ा है सिदा है न यह बस्तू खड़ा है बस्तू सिदा है कि टेड़ा है यह बस् कि डिसिप्ली में ख़ड़ा है कि यह बस्तू है जो खड़ा है कि अब गौड कि दिएगा कि बस्तू कहीं न कहीं खड़ा है तो इस पर एक जमीन होगा इसको दिखा देते हैं आप प्यार से न इसको देख लिजिएगा कि अ कि दिखिए इसको ऐसे दिखा देते हैं ठीक रहेगा आपको ठीक है न अ कि जाने दीजिए चलेगा कि अज़िए यहां पर बस्तू खड़ा है कि अब देखिए गौड से यहां से पढ़ाई स्टार्ट हो गया आपका एक समतल दर्पेन के सामने एक बस्तू खड़ा यही बस्तू है अब इससे पर्तिभीम बनाना है तो बोलिए क्यों रेग उजारना होगा आप बोलेंगे सर दो गो रेग उजारना होगा दिखाई दे अच्छा आप ही बताईए अभी जस्ट पढ़े हैं कि जब कोई परकास की किरन एकदम 90 डिगरी पर जाएगी तो क्या करेगी सीधे उसी पत पर वापस लौट के आ जाएगी सही बोले है गलत सही बोले ना कि जब कोई परकास की किरन एकदम 90 डिगरी पर जाएगी समतल दर पर उसी वह राष्टा स्वापस लौट आएगी यह परकास से किरन गई तो थी गई तो थी ऐसे यह लेकिन इसी पत्वर क्या हो गई वापस आ गई वापस आ गई तो इसको हम दिखाते हैं यह वापस आ गई कि देखिएगा थोड़ा टेड़ा हो गया है कि यह वापस आ गया ठीक है समझने का चीज है आप समझिए एक परकास की किरन जब एकदम 90 डिगरी पर ऐसे गई तो उसी पत्वर क्या होई वापस चली आई अब एक किरन और गुजारना होगा अभी एक किरन गुजारे हैं जैसे गई वह इसे वापस चल लाई तो कि 90 डिग माल लेज़ें दूसरा कियान गुजार दिए ऐसी अब तो यह नब डिगरी पर नहीं है नहीं नहीं तो यह अब घुड के वापस आएगी अपना दूसरा रास्ता से यहां पे ना भी लंब खीत देते हैं नौर्मल यहां पे कुछ कोन है यह आप्टित केंड हुआ इसके लिए यहां कोन आई समझ रहे होंगे बात को अप लोग यहां पे कोन आई हो गया यह और जब यह वापस आएगा तो जितना कोन पर गया है उतने कोन पर वापस आएगा आएगा कि नहीं आएगा आप बोलेंगे बिल लत बहुत ल्कूल आएगा यह देखिये वापस आने लगा कि अ फितना कॉन पर गया उतने कॉन पर वापस आ रहा है अब बताईए दूगो कढका सिक्राण ने तुम उतलTrade रखे जा रहा जब कभी तुम नहीं काटेगी आरा नए तहक लिए काटेगी योह η यह कौभी काटेगी ही नहीं तो परतिवीम बनेगा नहीं बनेगा जहां दो किरन काटती है प्रावर्तन या परतन के बाद वही न परतिवीम बनता है तो दुन्हों कटेवे न करेगी न उनने कटेगी न इनने कटेगी तो रियल में इधर प्रकास के किरन आई उधर तो कटी नहीं तो ह हम लोग स्ोचेंगे कि ऐसा करते हैं तास अगर उधर बढ़ा होता तो कट जाता व्owe करता हुआ है तो बात यंछी से किल्ए हो रहा है कि वास्तम्रेंगे लिए काल्पिदि कालपिनीक माथ ही नहीं तो उधर ही नहीं तो अब देखें इस करते हैं ध्यान से क्यों देखना है आपको आप ध्यान से देखिए मज़ा आजाएगा बस ध्यान से देखना है इसको बोले कि जाओ सीधे चले जाओ कि दॉट डॉट से दिखाए हैं क्योंकि इधर आया नहीं है प्रकास दुसरा इदम प्यार से देखिएगा और समझेगा भी दोनों काम करना है यह जो इधर आया प्रकास इसको बोले कि तू इधर नहीं आके इधर चला जाओ कि इधर कि इधर कि दूरा सा देख लेंगे ध्यान से कि यहां पर कटा लगभग आप देखिएगा यहां फिर इंसिन माप के हम नहीं काटे हैं एक दम एक्जेक्ट हो जाएगा लेकिन यहां पर कटा यहां पर कटा अब आप गौर किजिए पहला कोशन का एंसर मिल चुका है पहला कोशन का एंसर मिल चुका है दिखाई दे रहा है न सर पहला कोशन का एंसर मिल चुका है कि समतल धरपन में दो परकास किन प्राबरतन के बाद कटी है या कटी प्रतीत होई है आप बोलेंगे कटी प्रतीत होई है अगला पेज लेते हैं अराम से बने रहीएगा ध्या क्या कोते हैं को लिए-बोलिए कोई बोलते हैं को कालपृनिक को क्या बोलते हैं इसी का दुसरा नाम है और ऑभासी आज के बाद मुश्य मीकर लोग बोलता है्टॉ सिधा किसा वाड़ाता है सिध रिधा को एकट बोलते क्या बोलते है अब देखिए ऑन दारी आप तो था इसे परतिमी में अगो काथा क्या हो गया आपको बता रहें ध्यास सुन यहां सतर बशीडा के Steph हिस्ता चिज को देख रहा है यह दर्पन है, यह हमड़ा क्या है दर्पन है दर्पन मत्तब सिशा समथभख पन संबतल दर्पन से। अतने दूरी पर बना है। आपको हम सीशा से भी दिखा सकते हैं। आए तो सर्ण, विशाले का आए तो। देखिएगा। देखिए आपको सीशा से दिखाते हैं। अपर सब पकरिएगा तो। दिखाई दे रहा है हुआ पर देखेंगे। इधर नहीं, आप उदर देगे। दिखाई ये तो, दिखाई दे रहा है, हाँ, दिखाई दे रहा है, आप गौर किजिए गाइ स्कीन पर आप देख रहे होंगे, ये जो सिसा है, दरपन, ये समतल दरपन है, और सर का जो फेस है, अंदर दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, तो ये जो इनका फेस अंद तो अंदर भी पक्रतिभीर एक दूर पर दिखायें देता होगा देखाय देर है किया दिखाय देर है सिसा से एक हार दूर है अंुर भी सिसा के अंदर देनीका इमेज बन रहा है वह भी एक हात अंदर दूर अब देख लिए अब देख़ें सर जैसेchnya तो पतल द्रपन में जतना दूर बस्तु के दूरी है उतरे अंदर परतिभीम की दूरी है अब दूसरा कहां बेख लीजिए बोतल से दिखाते हैं आपको ग्यादा बेटर दिखाई देगा देगा प्रशाया देखे है तो बोतल दिख रहा है नए दिख रहा है अब दिखाँ आप गौड कीजिए यहां पर पुड़ा गौड कीजिए यह बोतल है ये रियल में शीशा से देखे कुछ दूरी पर है न उतने अंदर सिशा के अंदर दिखाई दे रहा है एक point clear हो गया कि दरपन से ये बोतल के दूरी बोतल मतलब बस्तु आखरा अंदर कती बनदा है परतिभीम यानि दरपन से परतिभीम की दूरी पराबर दरपन से बस्तु की दूरी पराबर दरपन से परतिभीम की दूरी यानि जेतना बस्तु की दूरी उतना ही परतिभीम की मेढ भी ऐगे एक शिदा यह दो पॉइंट कर लीजिये कि बोतल के उपर जहक्कन है ज़कन को उपर है गे नहीं है इसका मतलब यह भी किलियर हो गया कि बस तू सिधा है अगर आप दरपन को ठीटा को से घूमाएंगे तो उसके अंदर इमेज बन रहा है न वो कितना को से घूमेगा टू ठीटा अगर सर दर्पन को सिसा को 10 के 10 डिगरी के कोई पर घुमा रहे हैं तो परतिभीम आपको 20 डिगरी पर घुमता हुआ दिखाई देगा किसरा पॉइंट भी नोट किजिएगा पास लाइए नजदिक लाज़े इस टाइप से यह रोड़ा है आप देखिए एक चीज़ थुरा घुमा आईए तो स्पीड में मतलब थुरा स्पीड में सिसा को घुमा आईए अब जो लोग देख रहे हैं को और किजिए कि सर दर्पन को न लेगे पांच के स्पीड से घुमा रहे होंगे प्रगुमा यह कुछ की स्पीड से एक रहा अंदर जो पर्तिव तो नी जादे स्पीड घुमड़ा है यानि आगर आप सिसा यानि समतल दर्पन के सामने कि दस के स्पीड से दोड़ें गे तो परतिवीम उकुर दूगना इस पिडियानि 20 के स्पीड से दिखाई देगा ठीगा और और बात है जो अभी बताते है तो अधर के उसर उधर रखे तो फो और बात बताना है पले लिक लेते इतना वाट क्या क्या क्लियर हुआ बस्तू की दूड़ी परावर कर अरपन से परतिभीम की दूड़ी यह आपका तिसरा पॉइंट हो गया चौथा पॉइंट देखिएगा तेशे अभी आप यहां भी देख सकते हैं फिगर में भी यह पस्तू का साइज और परतिभीम का साइज आ पसमें बराबर है यानि बस तू का आकार और परतिबीम का आकार. Size of object बरावर, sorry, equal size of image. यानि बस तू का आकार इसके बरावर है? परतिबीम की आकार का. फिर गहें? यानि जितना को बस तू उतने को परतिबीम. तो चोठा बात हो जाएगा, प्रतिबीम्ब का अकार। ठीक है। कि सूर्व करत्ति में धिशी गए थे कि यनिा यनि प्रति कार। कि पटे tutti जा दाते थे परत्य बहुत दूर पाइस तो पास अफ आया लिडियेगा और भी भी wrong बहुत है कि दूर्य यानी दरपन से बस्थू की दूरी क्या बोले médico दरपन से बस्थू की दूरी बराबर डरपन से परत्य घुरिये आप आपस Kelli halone Time the आप देखिए गौर से! पास्तु था इन्ने दर्पन के आगे परतिभिम करने बना पीछे, यानि समतल दर्पन में परतिभिम कहां बनता है तो दर्पन के पीछे. हया बनता है? दरफण के पीछे. बहुत अच्छा. तो पर तीभिम्भ… परतीभिम्भ… दरफण के… 2.5 के पीछे बनता है? पीछे बनता है. आप लोग नोट भी करते चलेंगे, फठा पॉइंट, जितना पॉइंट चाहेंगे लिखते चलेंगे, फठा पॉइंट, ध्यान देंगे, हलो, फठा पॉइंट जो है, वह है पार्शिविक रूप से उल्टा, ये लाइन को समझेना है बच्चे को, पार्शिविक रूप से उल्टा लिटरली इन्वर्स लिटरल इन्वर्स परास्ता इंग्लिस भी ध्यान देंगे कि आप आगे दिन मैट्रिक के बाद आप इंटर में कहीं पढ़ने दाएंगे बाहर सहर में वहाँ पे सर यह आपको बस्तु नहीं अब्जेक्ट बोलेंगे परतिभीम नहीं इमेज बोलेंगे तापू समय शाना हो कि आप जानते सब कुछ है हिंदी में और रिविस लागे कुछ नहीं जानते हैं यह सब का आप जान जाईएगा ना क्या जानेएगा distance of object from mirror बस्तु क्या कार side of object परतिभीम का कार side of image परतिभीम दरपन के पीछे बनता है image is formed behind the mirror इस टाप से आप समझते रहेंगे पार्सविक रूप से उल्टा यह पार्सविक रूप से उल्टा क्या होता है सर सारा point तो समझे कि कालपिनिक सीधा दरपन यह सब समझ गया है यह चछटा point सर नहीं समझ रहें कि पार्सविक रूप से उल्टा क्या होता है यह मैं आपको बताता हूं समतल दरपन पार्सवि पार्स्विक रूप से उल्टा पर्ति भी मनाता है यह पार्स्विक रूप से उल्टा क्या होता है समझे जैसे पार्स्विक रूप से उल्टा क्या होता है कि जो भी लेटर लिखेंगे न अभी हम देखाएंगे इसे आर ऐसे लिखे आर मेरा नाम हुआ आर ऐसे लिखे, इना के सामने नहीं आर ऐसे दिखाई देगा, आईसे, समझे, बात को समझिएगा, अगर P ऐसे है, तो P ऐसे दिखाई देगा, एकरे कहते हैं, पार्स्विक रूप से उल्टा, इसलिए कभी कभी क्या देखिएगा, आप, एम्बूलेंस जो गारी पर लिखा लाता है, उल्टा लिखता है, क्यों? कि अगला गारी बोला सिशा पर देखाई देगा, कईसा दिखाई देगा, सिधा दिखाई देगा, आईए सर आपको एम्बूलेंस दिखाते हैं, कैसे राता है जो, देखेगा तो सर वहाँ पे, अभी कैसा दिखाई दे रहा है, यही चीज पहले से बोल रहा है though, यह उल्टा दिखाई दे रहा है, लेकर सिर्दा है, उस समय से उल्टा दिखाई दे रहा था, अब देखे तो, एक बने ठड़ा ये तो, हम इस्क्रीन पर थोड़े देख रहे हैं, आप लोग इस्क्रीन पर देख रहे हैं, अभी कैसा दिखाई दे रहा है, यह उल्टा दिखाई दे रहा है, यही चीद पहले से बोल रहे थे, यह उल्टा दिखाई दे रहा है, ऐसे पर और श्रीनो ने नियुक्ष चाहला गल्टा कर ने हैं। ो यहाँ लिए होता है पार्चविक रूप से उल्टा आप कहीभी कोई लेटर देखेगा इसे यह यह को दिखने देगा सिशा पर समझेगी नी शमझे है उल्टा एसे वला उल्टा होता है एक होता है वाटर इमेज एक होता है गलासी में देखाक ट उप गातरी में में ऐसे सई से पोलड देता है, अब अगार इसा समझे ग daran दिखाए है है, पार्च्वी ग्रूप के मतलब होता है लेप्टू को राइट को कती में लीप्टू都 काती में दिखाना होता है राइट में खुझा शेया है एक след का आति का आप इक आप पार्च्वी अगला पेज लाते हैं सात्मा प्रपटी क्या लिखाएगा बताईए तो सात्मा प्रपटी क्या लिखे और प्रपटी नहीं लेकिन समतल दरबन में कैसा कैसा पटी मनेगा पिहारबन में पाचे छगों से काम चल जाएगा सात्मा यह हो सकता है कि दरपन को किसको दरपन को ठीटा कोन ठीटा कोन से घुमाएंगे तो पर्तिभीम्ब तो ठीटा कोन से घुमेगा मतलब हम दरपन को ठीटा कोन से घुमाएंगे तो ठीटा से अगर हम आइना के सामने थोरा साइसे मूब करेंगे तो लगेगे ज्यादा ज्यादा मूमेंट दिखा देगा इसलिए डैंस कलास और देखिए दूसरी बात जी मूम में भी जाईएगा न तो शीशा लग अला था अग्वान देखाएगा अगर आप दरपन में भी बेक से दाब रहें रहे ? यहां लिग ज़ते है? परती भी म् तू भी बेक से तो पुरा हटाना पारेगा फरती बीम्ब तो भी बेक्स नॉमा पॉइंट सारा पॉइंट देख लीजे हानी नहीं करेगा फैदा करेगा अगर किसी आदमी को अपना पूरा कल वीष्ट बताएं सायद अगर किसी आदमी को अपना पूरा इमेज देखना है पूरा उसका सिसा जो काँच है कि उसका दरपन उसका लंबाई केतना ना चाहिए उसके आधा अगर आदमी छो फूट के है तो सिसा तीन फूट का नौमा बात अच्छा एक ची और गौर किये हैं लड़का लोग तो गौर किया होगा साथ लड़की नहीं कियोगी टेर टेखमी उसी रड़की एक लड़का लोग बैठाई होगा किया आपके आगे भी सिसा लगा राता है अ पीछे भी सिसा लगा लाता है यह बहुत दिखाई देता है ये दो सम्तल दरपन के बीच में अगर रख दिया जाए इधर से लग जाए तो मेरा बहुत सरा इमेज बनेगा, बहुत सरा परति युद दिखाये देने लगेगा, तो ये किस पर करता है यह dependent करता है धीटा पर किस पर हीटा मतलब कों पर मतलब कि आप दरपन को कितना डीगरी पर जुखा के रखे हैं मतलब क्या धीटा को दर प्पन को कितना डिग्री पर रखे हैं अगर मान लीजिए हम कोई सेलून में गए हैं समझे गए एडमपल अगर हम कोई सेलून में गए हैं उस सेलून वळा जो है सिसा को 60 डिग्री 60 डिग्री पर धुका है दूनों सिसा को केतना डिग्री पर? 60 डिग्री पर कि अद». Ooh do not. सब्सक्राइब अद्रहें। बीच निमें आदमी मों भी टल को एंक पहलोगों। अक बीच में आदमी टल की पर उवा रहा है। उसका कितना पूरिक है दिखाए दे लगिए गा इसका ऐक फ़र्मूला है ध्यान रखेगा है बता देते एं। ताम देगा आपको अगर इस टाइब से कोश्चन आ जाए इसका एक फर्मूला है फर्मूला देखिए लिग देते हैं फिर कोश्चन कड़ाते हैं फर्मूला है तीन सो साथ डिगरी वट्टामे ठीट है इसमें खाली एक चीज़ क्या स्पेसल याद रखना है ध्यान देंगे क्या याद रखना है कि अगर इसको काटने के बाद अगर सम संख्या आया कती आया सम संख्या सम संख्या आया इभेन नमबर आया तो उसमें से एक घटा लीजिए कितना घटा लीजिए एक घटा लीजिए फिसम आया तो चुप चप छोड़ दीजिए पन जाएगा इसे एक समझेगा सेलून में बैठे उस सेलून के दोनों तरफ का जो दरपान है वो 60 डिगरी पर है 60 डिगरी पर जुका हुआ है तो आपको कितना सीर दिखाए देगा तीरो की संख्या बताईए तीरो की संख्या बताईए अब मेरे पास यहाँ द्रफ कि सर्फ नखी अपकर सेलून में रहता है वहां भी तो सिलूण होगा तो अब देखेओंगे लसेरो की संख्या निकालना है तोक्रमूला है तीन सबसाथ भोले दरपान को केतना में रखले हैं शाट दिखरी सबसक्तिए और यह नहींसे वोले थे इवेंन नंबर रहेगा तो क्या करना एक घटा लेगा चो एक घटा के अंसर बोले नी पाँच आपको पाँच वो सीर्ड दिखाए देगा अगर माल लिदि आपको इस समय निक से वह है संजोसे जोन बला जो है नव आया बोले नव इभेन है कि और और है इभेन नहीं नहीं है समसा क्या नहीं है तो इसका एंसर नो इन्हीं नव को मुड़ी दिखाए देगा समझें को दिखात नहीं है और कभी अगर ऐसा हो कि भाई काटने के बाद नव दो समझें दू आ जाए तो भी नव ये को नांक लेना है यहां तक हो गया तो समतल दर्पन में समझेंगा कैसा पर्तिवीम बनेगा इसका पूरा कहानी हम लिखें यहां पर पहले आपको मैं बता दू कि समतल दर्पन में पर्तिवीम कैसे बनाएं आपको फीगर से समझाएं फिर आपको कुछ हम किसे समझाएं एक सि सीधा, सीधा बोलेंगे तो, धरपन से बस्तू की दूरी बराबर धरपन से परतिवीम की दूरी, बस्तू का कार बराबर परतिवीम का कर, परतिवीम कहा बनेगा दरपन के पीछे बनेगा, और पार्चपीक रूफ के मतलब होता हैं, कि लिफ्ट का राइट में, आरइट का Technology इम्बूलेंस वल आप देखें इमेज में भी दिखाएं ठीक है चलिए अब देखिए यह हो गया अगला बोले यह सब भी आप देख लिए फिरोगरों के संख्या निकालना भी समझ गया अब यह हो गया complete समतल दरपन में कैसा परती भी मनता है कैसे बनता है हमने चित्र सभी समझाने का पूरा कोशिस किया आप समझे भी होंगे समझ गया है अब अगरा हेटिंग लगाएंगे कुछ और टॉपिक पढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं देख चलिए ध्यान दीजिएगा बतारना चाहते हैं उसको ध्यान दीजिएगा बस हो गया लिए को chaliyya समझ振े यह यह कोई गोली धर दर्पन है किसा दर्पन है गोली धर्पन आ जाए अपने अपंठे काम पे लगजाएं आप लोग यह आपका जो है गोली धर्पन दर्पन है, और इसको दो भाग में बारते हैं, तो आपको पता है कि क्या होता है? बोलिये, पक्का कोई मक्षी बिठ लिया होगा, मक्षी को भी नहम को तंकरना पढ़ाता है, इसको जब अधेहत काटेंगे तो दूग आपको मिलेगा दरपन तो आप जानते हैं कल भी बताये थे और पेंट करना किदर होता है यह भी आप जानते हैं तो समझेगा अच्छे से आटेंगे तो काटें नहीं तेगों दर्पन इधर ऐसा मिला दिखेंग गोर्ष से इसा मिला कि यहां से कहानी स्टार्ट हो रहा है अब गॉर्ष से समझें यहां से सबसे पहला कहानी है इसका नाम है धुरूक कि लिए से बोलता है पोल पूल शब से पहले धूरूब किसे काँते हैं। दूरूब पूल किसे कौते हैं anyway है कोन दर्पन है बताइए तो कि कौन दर्पन है कि अबतल बहुत अच्छा ये आपका अबतल दरपन है अब तल दर्पन हो चाहे उत्तल दर्पन हो जो भी नामा करेंगे दोनों क्लेल करेंगे ठीक है समझेगा यह धुरूब जो पोल है यह क्या होता है तो आज के बाद आप देख लीजिए जेतना को दर्पन रहेगा उकरता कोई ना कोई बीच में बिंदू होगा की नहीं होगा कोई ना कोई उसका बीच पॉइंट होगा की नहीं होगा आप अपना कोपी निकाल लीजिए और लिखिए धुरूब किसे कहते हैं तो आप लिखिए धुरूब पोल किसे कहते हैं लिखिए दर्पन के क्या बोले दरपन के लिखे चल दी दरपन के मदभिन्दू को धुरूब कहते हैं आप लिख लेंगे नगे दू दू नमर दखेगा एक आता है बकरता केंदर कौन केंद बकरता किंद्र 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 किंद् होता है न यह दरपन है तो गोला का एक भाग है तो दरपन जो होता है न किसी न किसी गोले का एक हिस्सा होता है अब गोला होगा तो कर अंदर कहते होगा केंद्र होगा यानि दरपन किसी न किसी गोले का हिस्सा है और उस गोले के केंद्र को ही जो ही गोला है वकर केंद्र को ह दरपन का बक्ता किंद्र कहते हैं, लिखेंगे आप लोग, जो लोग पर रहे हैं वो, क्या बोले, फिर से सुन लिजीए, बोले कि दरपन किसी न किसी गोले का हिस्सा होता है, और उस गोले का किंद्र होगा, उस गोले के किंद्र कोहीं दरपन का बक्ता किंद्र कहते हैं, सिं उन्हें कॉनिये होगा की यहीं तो बक्ता और च Зна reproduce सिसे बर्कासी कि यह सी मिल गया दो बात धुरूप समझा दिये और बक्ता केंद्र समझा दिये कोई पूछे है दे बक्ता केंद्र किसे कहते तो क्या बोलेंगे आप ऐसे बोलेंगे कि दरपन किसी न किसी गोले का खिसा होता है और उस गोले के केंद्र कोई दरपन का बक्ता केंद्र कहते है अच्छा अगर एककर पूछे गेढ़ें सी से डिनोट करते हैं को सी से हो जाएगा अब आएगा बकटा त्रिज्या बोलते हैं रेडियोस अफ क्या रेडियोस अफ कारवेचेर रेडियोस अफ कारवेचेर वक्ता त्रिजिया इसको आर्चे रिनोट करते हैं यह क्या होता है सुनिएगा प्यार से कोई भी दरपन किसी न किसी गोले का हिसा है और गोले के त्रिजिया यह गोला के त्रिजिया जो है यह गोला के त्रिजिया दरपन का क्या कहलाता है बक्ता त्रिजिया कहलाता है यानि कोई दरपन जो है किसी न किसी गोले का हिसा है और गोला का त्रिजिया होगा तो है गोला के नाम से जाना गया जो गोला में त्रिज्या के नाम से जाना जाता था वो दर्पन में बक्ता त्रिज्या के नाम से जाना गया बस और कुछ नहीं है ठीक है चलिए तो कोई पुछे गार जिए बक्ता त्रिज्या क्या बोलेंगे तो बोल देंगे कि दर्पन किसी ने किसी ग परक ही अपर्चर कि ये जुब है भाइसाब है ऑर किजिए गाते जो है इसका सिमा दोनों है पलिदी को रहे था ना कि यतना है ब्या सितना है यंश यहां स currently को दिकत नहीं है यानि इसके दोनों का जोई डिस्टेंस यानि बयास ही बला यही दरपन का क्या गवाता है द्वारक कितना मुझ खुलत है द्वारक ही बताए कितना मुझ चौड़ा है वह है बता है इसको मिटाया चलेगा लेते रहेगा तो इसे पता चलेगा कि आप खाली सुन्दा या कलास से निकल रहे हैं हो गया क्या लिए परधान अक्ष नाम है एको परधान अक्ष या इसी का दूसरा नाम है मुख्य अक्ष होतय है परधान अक्ष परधान अक्ष मुख्य स्वक्यमिशन अधान रहे हैं इसी इसी समुलन भा यह कूछ नहीं होता है डो करती हैक और बोले और बोला अ in चलिए थे आप जानते हैं भली भाति कि एक दरपन के मत में धूरूथ होता है उन्ने क्या होता है फारत के HER B कुन्नों को मिला देगा मिला दिया यानि दरपन के बक्ता केंद्र और धुरूब को मिलाने वाली रेखा फिर से बोलिए रिपीट किजिए दरपन के बक्ता केंद्र और धुरूब को मिलाने वाली रेखा दरपन का पर्धानक्ष मुखक्ष प्रिंस्पल एक्षिस सब कहलाती ज Was यानि कोई पूछेगा कि परधुपन का प्रिंस्पल अक्षिस किसे कहते हैं। तो आपम बोलिएगा दर्पन के बकताकिन्द्र और धुरूब को मिलाने वाली रेखा को दर्पन का मुक्षिस कहते हैं प्रिंस्पल एक्सिस कहते हैं , यहीं है दर्पन का Kab certains बता है दरपन का धुरूप, आव याद कर लियोंगे दरपन के बीचवला बिंडू को दरपन का धुरूप कहते हैं, इससे P से दिनोट करते हैं दुसरा है, बक्ता केंदर ये भी समझाए है, कि दरपन कोई ना कोई गोला का एक हिस्सा है और वो गोला के केंद्र दरपन का बक्ता केंद्र कहलाता है फिर बक्ता त्रिजिया हम बोले कि दरपन भी किसी ने किसी गोले का हिस्सा है और उसी के त्रिजिया को दरपन में बक्ता त्रिजिया कहा दिया गया आर्ट से नोट करते हैं फिर द्वारा अपेर्चर नाम आया त परधान अक्ष या मुख अक्ष तो हम बोले दर्पन के दर्पन के बक्ता केंद्र और धुरूब को मिलाने वाली रेखा को क्या करते हैं परधान अक्ष भूले याद हुआ कि नहीं हुआ आपको सुन के याद हो जाएगा फिजिक्स घरे पढ़ने की दूरत नहीं पढ़ेग यह दो चार बात था उसको बताएं कि टाइम कितना हुआ सर बताएंगे है कि अब हम लोग ना इसके आगे टॉपी कुछ और दिन ले जाएंगे लेकिन अल भी कुछ कोस्टन शूट गया था आज भी कुछ कुछ कुछन है यानि आज कुछ कुछ कुछन कर लेते हैं जो हम अचल यह स्टाट करें और देखिए वह सब ऐसा कोश्चन होगा जो बोड में आएगा अगर आप एसकीन सोट नहीं लिए है तो एक मोगा आभी भी है एसकीन सोट लेने का ले सकते हैं देखिए तोडी हम उल्टा कर दिए कर लिए तो यह इसका स्क्राइब ले लिए अप लोग अच्छा इसका दे खिए तो यह इसकीन सोट अगया इसका सिसट लेजिए पूरह इतना ही पराए अभी तक और रहना पराया नहीं पराया चलिए अब जानली जिए हम लोग आते है कुछ जगा पर और देखिए तब से पहले समतल दरफन प्लेनिम नमें देखिए यह चीज़ यहां भी छुपल था यह एंबूलेंस वाला बताईए आपके लिए रखे हुए थे भूलिये गये थे कि कहा है बैचरा देखिए एंबूलेंस में इसई लिख ले रहता है पता है क्या लिखता है सबमझ मैं न गया अगला गरी बिवला को किसा दिखाई सीधा जो ही आपको आने कर के दिखाया था ने कर के दिखाया दिखाया इसलिए फ्रेंस गोश् China लिखता है और एकरा बोलते हैं ए जो एकरेश यह ऐसे को लोग देखा देना इसका नाम है क्या कुछ ना बोलते है पार्सविक पर्सविक यह रूप से गत से गता कि लिट्रल इन्वर्स लिट्रल इन्वर्स देखिये यह यह की सिशा नहीं का सब्सक्रीव यह जो कि इस इसी सांग से जुआ डिख रहा है दिखिए मैं एकसे उल्टा दिखिए गण है नहीं आदि do मियारी सीशा के सामने फिंट इतना तेजा तक है नंसा में प्लेशित इस ऐंड हो घुमत लेपक्र प्हुंया को राइट बना देता है और इसी गून का नहीं है पार्षिविक भिश्टाफन लेटरल इनवर्स ठीक है तो यह था हम देखे नहीं थे चलिए तो आगे बढ़ते हैं कुछ कोश्चन किजिए मेरे साथ आगे है कोश्चन छोटा-छोटा कोश्चन है हमको लगता है कि आप लो क्रावर्तन के नियम का होगा न हूँ आख करके मारते बी क्या मारेगा है नीर्थारित होटा है 2017 में पूछ लिए 2015 में होटा है क्या क्या है क्यaphat अपक्टन कोन Кोन आईबराबर handful आर यानि आपतन कोन परावर्तन कोन के परावर्तन होता है पहिला ऑप्षन आप्तन कोन बरावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर तो बताईए अभी जस्ट हम लोग पढ़े हैं कि अमतल तर्पने कैसे परती बना था उन्हें ना बना था उन्हें काल्पनिक बहुत अच्छा काल्पनिक अप्शन नंबर बी काल्पनिक बना था चलिए आगे बरते हैं कि आईए परवार्तक पिष्ड के बिर्ताकार सीमारेखा का व्यास कहल आती है वा हिदु कि कहत filos safety मूंखा यह उन्हें नहीं पंधानक्ष नहीं दौर्ट अपर्टर दौरक क्लास ने समझाय थे हो गहा कैमने की दौरink इसका प्रूब भी करेंगे इसको प्रूब भी करेंगे कि जो फोकस दूरी होती है ना वो बक्तात्रिजा के आधी होती है फोकस दूरी क्या होती है फोकस दूरी बक्तात्रिजा के आधी होती है फोकस दूरी बक्तात्रिजा के आधी होती है तो आईसन ओप्शन में कहीं है एक बराबर आर वाई टू कि फोकस दूरी वक्ताति रिजा के आधी होती है गण किजिएगा यहां पे यहां पे मिस्टेक है थोरा से फोकस दूरी इवल आप्शन भी सही है गण किजिए यहां देखिए आर जो होती है फोकस दूरी के दूग ना होती है यहां बास सही है यहीं दू जाएगा तो टू एफ बराबर आर यानि दोनों अप्शन सही है यानि एए एंड और सी राइट और और कोस्टन तो नहीं है हम एक दिन पूरा बिहार बोर्ड में जितना कोशन अब जरूर बताएगे कि वीडियो कईसा लागा दो टोपिक छोड़ा चोड़ा टोपिक पर हैं समतल दरपन के बारें पर हैं तो आपको हो सकता है तो एफ बराबर आरवाई टू सीध करेंगे और आपको उतल दरपन कॉप्तल दरपन में इमेज कैसे बनता है और कौनकुर जरूर किजिए और कॉमेंट में जरूर डालिए क्या चाहिए और क्या चाहिए वीडियो में वो कमेंट किजिए जो भी दिक्कात है किजिए ठीक है अच्छा लागे तो अच्छा लिखिए बुरा लागे तो बुरा लिखिए तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर कल कर दो दोजया कर दो और नेत तो दो दोजडरा कि वे शो कर दो एक प सबस्वारा कि वे लगगा लोंक कि वे लो विगया कर दो दो साथ